Find dy over dx for y equal to 2x square plus 3 whole square upon x square तो ध्यान से देखिए इससे solve करने के लिए हम derivative rule से जा सकते हैं division rule से जा सकते हैं लेकिन उससे जदा असान ये रहेगा कि मैं इसे division rule ना लगागे simply अगर मुझे x की power n का अगर मेरे पास x की power n है इसका derivative कितना होता है? dy over dx होता है n x की power n minus 1 अगर मुझे ये result भी ध्यान है अगर मुझे ये result भी ध्यान है तो भी मैं इसका derivative वारा में से calculate कर सकता हूँ concentrate करिए कैसे? मैंने क्या किया साथ में ये भी मालूम होना चाहिए कि a plus b का whole square कितना होता है? a plus b का whole square मेरे पास आता है a plus b का whole square जो काफी elementary result है a square plus b square plus 2ab अगर मुझे ये दोनों result मालूम है तो मैं इसका derivative बिना division rule के भी कर सकता हूँ देखे कैसे? concentrate करिए मैंने जो मेरे पास y लिखा है इसको क्या किया? expand निदर दिया तो ये मेरे पास आएगा 4x की power 4 plus 9 plus 12 x square upon x square ये मेरे पास कितना है? ध्यान समझे नेक्स स्टेप में है ये किस्टेप कि भास solution ही आएगा ये मेरे पास इतना हागा a square plus b square plus 2ab अगर मैं इसे rearrange करके लिखता हूँ तो ये मेरे पास आएगा x square से divide करेंगे a plus b plus c upon d होता है a upon d plus b upon d plus c upon d तो ये मेरे पास आएगा 4x square plus 9 x की power minus 2 plus 12 इतना आगया? ये इसमें कोई doubt है? simply divide कर दिया x की power 4 upon x square कितना है? x square and 9 upon x का रुप x से power minus 2 कर दिया and 12 ठीक है? यहां से मेरे पास dy over dx आएगा अब यहां से समझीए first 2 आगे जाएगा तो 8x आगया 8x आए second minus 2 आगे जाएगा तो ये minus 18 x की power minus 1 आए चेकर न? and 12 के derivative 0 आगया तो finally मेरे पास answer आया 8x minus 18 by x 8x minus 18 by x नहीं जाएगा ये कितना हैगा? ये आगे जाएगा and x की power and minus 1 minus 3 आएगा ये आपर minus 3 आएगा result क्या होता है? and x की power and minus 1 तो ये 18 x q तो finally मेरे पास answer कितना है? dy over dx इस function क्या आगया? 8x minus 18 by x q 8x minus 18 by x q division rule से हो सकता है कि कुछ अलग आता या मतबसे इस पार्म में नहीं आता लेकिन वैसे भी हम कर सकते थे लेकिन जादा अच्छा तरीका इस problem को solve करने का यही है कि अगर मुझे अगर मुझे ये मालूम है कि अगर मुझे x c power n का result मालू का derivative का n x की power n minus 1 होता है तो भी मैं इस problem को आराम से solve कर सकता हूँ simply मैंने क्या किया? a plus b का whole square कितना होता है? a square plus b square plus 2ab इसको use किया और इसकी help से मैंने जो problem थी उसको डंग से calculate कर दिया ध्यान से समझे मैंने क्या किया? तो important बात है ये result मालू मैं अच्छी बात है and a plus b का whole square मालू मैं a square plus b square plus 2ab तो इस problem को solve करना कोई बहुत बड़ी बात है काफी आसान है ध्यान से देखिए सबसे पहले मैंने किया 2x square को whole square 4x square plus 9 plus 12x square x square से divide कर दिया तो मेरे पास ये आया 4x square 9x कि पाफर मानस 2 and derivative लिया तो 8x minus 18x cube minus 18 upon x cube समाझ आगे है अगे